Hey guys, welcome you all. My name is Nilanshu Kumar and today we are going to discuss about social religious movements in 19th and 20th century. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सोशल। सोशल मतलब सामाजिक, सोशल मतलब सामाजिक, रिलीजियस मतलब धार्मिक। ये दोनों मूवमेंट, इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड जितने भी आंदोलन हुए 19वीं से 20वीं सेंचुरी, 19वीं से 20वीं शताब्दी के बीच में, मतलब 1800 ईस्वी की शुरुआत से लेकर जो भी आंदोलन हुए उनकी चर्चा आज हम लोग करेंगे। तो इनमें से सबसे पहला आंदोलन हमारे लिए आज है, यह है आत्मीय सभा। यह है आत्मीय सभा। इसकी शुरुआत राजा राममोहन राय जी ने की थी। अब आत्मीय सभा की शुरुआत राजा राममोहन राय ने कहाँ की थी? वो थी कलकत्ता में। कलकत्ता में, जिसे अब हम लोग वेस्ट बंगाल की कैपिटल जानते हैं, उस समय बहुत इंपॉर्टेंट शहर हुआ करता था कोलकाता। और इसकी शुरुआत 1815 ईस्वी में की गई थी। और हिंदी में भी आपको यहाँ मटेरियल मिल जाएगा। और देखा जाए तो राजा राममोहन राय ने किया क्या था? राजा राममोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना करने का उनका मुख्य उद्देश्य था कि साइंटिफिक अप्रोच लाना। साइंटिफिक अप्रोच लाने का मतलब कि समाज में कोई भी चीज़ें जो हो रही थी उस समय, जैसे कि आप ये फोटो से देख सकते हैं, उस समय एक सती प्रथा बहुत प्रचलित थी। मतलब सती प्रथा का मतलब कि जब पुरुष की मृत्यु हो जाती थी, मतलब हस्बैंड की मृत्यु हो जाती थी, तो उनकी वाइफ उनके साथ अग्नि पर, उसी अग्नि पे अपने आप को जला लेती थी। इसे हम लोग सती प्रथा कहते हैं। इसके खिलाफ उन्होंने आंदोलन किया था। क्यों करने की जरूरत थी? ऑब्वियसली आप लोगों को भी पता है कि this is not a good practice. तो इसके खिलाफ काम करने की बहुत ज़रूरत थी। समाज में लोगों को इसके खिलाफ अवेयर करने की ज़रूरत थी कि ये जो आप कर रहे हो वो सही नहीं है। तो इसके लिए इन्होंने आत्मीय सभा की शुरुआत की और इसमें उन्होंने सती प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठाई, विधवा पुनर्विवाह के लिए उन्होंने आवाज़ उठाई। वैसी महिलाएं जिनकी हस्बैंड बहुत कम एज में मर जाते थे तो उनको ज़िंदगी भर विधवा के रूप में रहना पड़ता था। उसके अलावा उनके साथ बहुत सारा मतलब कहा जाए कि जो नॉर्मल बिहेवियर होता है एक महिला के साथ वो उनके साथ नहीं होता, तो उन्हें अलग रहना पड़ता था, वाइट साड़ी पहननी पड़ती थी या कहीं कहीं उन्हें मतलब सर पे बाल, मतलब सर का मुंडन करवा कर भी रहना पड़ता। तो इस सब चीज़ के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई और विडो रीमैरिज, विधवा के पुनर्विवाह की बात छेड़ी। उसके अलावा ये चाइल्ड मैरिज के भी खिलाफ थे। बच्चों का जो बाल विवाह होता था, आज भी कुछ जगह है India में जहां बाल विवाह आज भी होता है, बट ये गलत है। बट इसकी शुरुआत, मतलब सोचिए उस समय कितना गलत होता था कि इसकी शुरुआत 1815 में ही शुरू की गई थी। और इलिटरेसी ऑफ वुमेन, आज को आपको ही पता होगा कि आज भी हमारे देश में कुछ राज्यों की बात करें जो कि बहुत पिछड़े राज्य हैं अभी भी, वहाँ महिलाओं के लिटरेसी मतलब महिलाओं के शिक्षा की बात नहीं होती है, बहुत कम होती है। तो इस उस समय तो और बहुत कम थी, एक या दो परसेंट ही महिलाएं पढ़ लिख जाती थी। तो उस समय वुमेन के इलिटरेसी मतलब उनके अशिक्षा पर इन्होंने बहुत काम किया, उनको शिक्षित कराने के लिए ही इन सभाओं की स्थापना राजा राममोहन राय ने की। अब आगे हम बढ़े तो राजा राममोहन राय के बाद आता है प्रार्थना समाज। और एक चीज़ बता दो, राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना भी की थी। और ये जो समाज था उसके कारण था कि वो प्रीस्टहुड के खिलाफ थे। प्रीस्टहुड का मतलब होता है पुजारियों का जो मोनोपोली था उस समय, उसके खिलाफ थे। रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस, सेक्रीफाइसेस जो बलि प्रथा आज भी हमारे समाज में है, उसके खिलाफ वो थे। अब वो पक्ष में किसके थे? वो पक्ष में थे प्रेयर और मेडिटेशन के, वो पक्ष में थे प्रेयर और मेडिटेशन के। चलिए दूसरा टॉपिक है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज की शुरुआत 1867 में, अठारह सौ सड़सठ में बॉम्बे में है, हुई थी, जिसे आज हम लोग मुंबई के नाम से जाते हैं। इसकी शुरुआत आत्माराम पांडुरंग ने की थी। इसकी शुरुआत आत्माराम पांडुरंग ने की थी। अब इस संस्था को शुरुआत करने का, देखिए पिछला संस्था हुआ था कोलकाता में, तो कोलकाता से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स थी उसकी शुरुआत, उसको सॉल्व करने की शुरुआत वहाँ हुई। बट ये जो संस्था है ये बॉम्बे में शुरू गई। तो देखा जाए कि बॉम्बे में एक्चुअल प्रॉब्लम्स उस समय जो प्रिविलेज थे, मतलब जो ज़्यादा प्रचलित प्रॉब्लम थे, उनमें से कौन कौन प्रॉब्लम को इन्होंने एड्रेस करने की कोशिश की अपने सिस्टम के द्वारा, अपने सभा के द्वारा। तो वो था एक इंटरकास्ट डाइनिंग की शुरुआत इन्होंने की। इंटरकास्ट डाइनिंग आपको पता होगा कि हमारे देश में अलग अलग जाति के लोग एक दूसरे के साथ बैठकर खाना नहीं खाते थे, तो उसकी शुरुआत की गई कि आप सब लोग बैठकर एक साथ खाना खाओ ताकि आपस में भाईचारा हो और ये ऊंच नीच का जो सिस्टम चल रहा था उसे कम करने में मदद मिले। उसके अलावा इंटरकास्ट मैरिज, जो हमारे समाज में आज भी बहुत ज़्यादा मतलब अजीब माना जाता है इंटरकास्ट मैरिज को। विडो रीमैरिज की बात उन्होंने की। इम्प्रूवमेंट ऑफ वुमेन, वुमेन की जो स्थिति थी समाज में वो सिर्फ मतलब घर तक सीमित रहती थी, वुमेन घर के बाहर नहीं निकलती थी, घूंघट में निकलती थी। तो ये सारी चीज़ें थी जिसके खिलाफ इन्होंने प्रार्थना समाज की स्थापना की ताकि समाज में सुधार आ सके। उसके अलावा ये मैरिज एज, मैरिज एज जो आज आप लोगों को पता होगा कि India में मैरिज एज फॉर मेल 21 है और फीमेल के लिए कितना है, फीमेल के लिए है 18, जिसे आज बढ़ा के 21 करने की कोशिश की जा रही है। तो ये मैरिज एज को बढ़ाने के लिए जो आंदोलन था उसकी शुरुआत भी प्रार्थना समाज के द्वारा आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी। ओके, चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। तो अगला टॉपिक है आज हमारा सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज की स्थापना महाराष्ट्र ऑब्वियसली, क्योंकि ये उस समय का पॉपुलर जगह था, और इसकी शुरुआत ज्योतिबा फूले ने की थी। यह है ज्योतिबा फूले। और एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, इनकी वाइफ का नाम था सावित्री बाई फूले। आप लोगों ने न्यूज में भी सुना होगा इनके बारे में, ये भी बहुत फेमस महिला थी जिन्होंने समाज में बहुत सारा सुधार का काम किया था और वो भी अनपढ़ थी, तो उनको पढ़ाने का काम ज्योतिबा फुले ने किया था। और ये सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने 1873, 1873 ईस्वी में महाराष्ट्र से शुरू की थी। ऑब्वियसली महाराष्ट्र से शुरू की, हमने पढ़ा कोलकाता में शुरू हुई थी आत्मीय समाज, उसके बाद हमने पढ़ा सत्य प्रार्थना समाज जो कि मुंबई से ही शुरू हुई थी, उसके बाद आता है सत्यशोधक समाज, इसकी शुरुआत भी महाराष्ट्र से हुई थी। अब जैसे कि हम लोगों ने देखा कि इन्होंने अपनी वाइफ को पढ़ाया, तो फिर इनका मोटिव क्या होगा? ऑब्वियसली इनका पहला मोटिव तो ये होगा कि गर्ल्स एजुकेशन पे ये वर्क करना चाहते थे। और एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग नोट कर लें कि पहला लड़कियों का स्पेशल स्कूल इनके और इनकी वाइफ के द्वारा ही संचालित किया जाता था, जो बाद में बंद हो गया, बट शुरुआत इन्होंने ही की। तब क्यों बंद हो गया था कि ऑब्वियस 1857 में जब विद्रोह हुआ था, या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी जिसे हम कहते हैं, उसके बाद फंड्स आने बंद हो गए, जिसके कारण स्कूल्स को बंद करना पड़ा। उसके अलावा इन्होंने किस किस चीज के खिलाफ आंदोलन किया? Obviously unfair caste system, caste system था, caste system is not an issue जब तक कि हम कास्ट में एक दूसरे के साथ भेदभाव करें। धर्म में अलग अलग धर्म के लोग हम लोग एक साथ रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट जब भेदभाव होने लगता है कि मेरा धर्म तुम्हारे धर्म से बेहतर है, तुम्हारे धर्म में प्रॉब्लम्स है, मेरे धर्म में प्रॉब्लम्स नहीं है, तो प्रॉब्लम शुरू होती है। तो कास्ट सिस्टम में भी क्या है, कुछ सिस्टम्स ऐसे होते हैं कास्ट में कि जैसे कुछ लोग छूत होते हैं जिनको छूना भी पाप माना जाता था, और कुछ लोग अपने आप को मतलब भगवान का दूत समझते थे। तो ये जो सिस्टम है ना, ये बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट करता है। जैसे आज अमीर और गरीब के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस है, ये भी डिफरेंसेस कास्ट में थे, जिसे प्रॉब्लम जिस जिसे सॉल्व करने का काम ज्योतिबा फुले ने शुरुआत की थी सत्यशोधक समाज के द्वारा। उसके अलावा ये इलॉजिकल ब्राह्मणिकल स्टेटस, जिसकी बात मैंने की ना कि कुछ लोग अपने आप को भगवान का दूत मानते थे, मतलब मैसेंजर ऑफ गॉड्स, तो उसके खिलाफ ये थे। और ये ब्राह्मण्स को इस जो स्टेटस ब्राह्मण्स ने अपने आप के लिए हासिल किया था या अपने आप को घोषित किया था, इसके वो खिलाफ थे। ओके, चलिए अगला टॉपिक देखते हैं क्या है। अगला टॉपिक है आर्य समाज। आर्य समाज का मतलब आर्य है, आर्य ऑब्वियसली आप लोग आर्यंस का नाम सुने होंगे। तो आर्य समाज की शुरुआत 1875, 1875 में किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने की। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने की थी 1875 में। इसकी शुरुआत भी बॉम्बे में हुई थी। तो अभी तक हम लोग ने जितना चीज पढ़ा उसमें एक था कोलकाता, उसके अलावा सारे चीज रिलेटेड किस चीज से है? बॉम्बे से रिलेटेड है। तो आर्य समाज किस तरह की सोसाइटी की बात करता था? आर्य समाज क्लासलेस, क्लासलेस मतलब वैसी सोसाइटी जहां पर क्लासेस में लोग डिवाइडेड ना हो, वैसी सोसाइटी जहां लोग कास्ट में डिवाइडेड ना हो, तो इस तरह की सोसाइटी की बात आर्य समाज करता था। और इस आर्य समाज से रिलेटेड आप लोगों को पता होगा, कुछ लोग पढ़े भी होंगे, डीएवी, डीएवी दयानंद एंग्लो वैदिक जो संस्था है, इसके अंतर्गत बहुत सारे कॉलेज और स्कूल्स चलाए जाते हैं। और सच अगर सही मैं हूं तो India के हर ज़िले में दो तीन स्कूल्स डीएवी के आज हैं और हज़ारों लाखों बच्चे वहां पढ़ते हैं। और हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी थे, उन्होंने भी पढ़ाई डीएवी से ही की थी। और डीएवी के बारे में बता दूं कि ये में शुरुआत हुआ था। इसकी शुरुआत 1880 में लाहौर से हुई थी। लाहौर उस समय India का पार्ट था। ओके, तो इन्होंने यूनाइटेड India की बात की, मतलब एक India जो आज हम हैं, जो आज हम एक India, मतलब पूरा India एक है, कोई डिवाइड डिवीजन नहीं है। अगर डिवीजन होता तो आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि अगर सही से यूनाइट नहीं किया जाता India को तो आज India एक India ना होके हो सकता था 500 अलग अलग देशों, छोटे छोटे देश का ग्रुप होता। तो वो चीज़ों को शुरुआत, मतलब शुरुआत से उन चीज़ों के प्रति लोगों का रुझान कि हमें यूनाइटेड India बनाना है, इसकी शुरुआत आर्य समाज के द्वारा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने की थी। ओके, चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है हमारा डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी। अब देखिए इसका नाम ही है एजुकेशन सोसाइटी, तो एजुकेशन सोसाइटी काम किस चीज़ के लिए करेगा? ऑब्वियसली शिक्षा के लिए काम करेगा। और ये जो डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी आज भी बहुत सारे कॉलेजेस इनके द्वारा संचालित India में होते हैं। इसकी शुरुआत 1884 में कहाँ से हुई थी? पूना से हुई थी। ये भी महाराष्ट्र का ही पार्ट है। और ये जी जी अगरकर जी के द्वारा इसकी शुरुआत हुई थी। इसकी शुरुआत जी जी अगरकर जी के द्वारा हुई थी। और इसमें बाल गंगाधर तिलक का भी योगदान था। इसमें बाल गंगाधर तिलक का भी योगदान था। बाल गंगाधर तिलक को हम लोग कैसे जानते हैं? लाल बाल पाल का नाम सुना होगा आपने। तो लाल बाल पाल नाम में बाल आता है, तो लाल का मतलब लाला लाजपत राय, बाल का मतलब बाल गंगाधर तिलक, लाल बाल पाल और बिपिन चंद्र पाल, ये तीनों नाम याद रखिएगा। लाल बाल पाल फीमेल फ्रीडम फाइटर्स थे और इन तीनों के ग्रुप नेम को ही लाल बाल पाल कहा जाता है। ओके, तो लाल लाल बा, सॉरी बाल गंगाधर तिलक और जी जी आगरकर जी के द्वारा डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की शुरुआत की गई थी। अब डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी का मेन उद्देश्य था समाज में एजुकेशन को बढ़ावा देना, चाहे लड़के हों लड़कियां हों, वो उनका स्पेसिफिक कुछ नहीं था। बट हाँ, आज भी बता दूं इनके द्वारा बहुत सारे कॉलेज संचालित किए जाते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला है हमारा इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। अब इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस से एक चीज आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा, ऐसा कहीं गलत तो ना लिख दिया आपने, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जगह कॉन्फ्रेंस लिख दिया। नहीं, बिल्कुल सही लिखा है, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस ही था, बट ये एक कह सकते हैं सब्सिडरी पार्ट था इंडियन नेशनल कांग्रेस का। कैसे था सब्सिडरी पार्ट वो मैं बताता हूं। पहले देख लेते हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई थी। 1887 में, 1887 ईस्वी में इसकी शुरुआत भी बॉम्बे में हुई थी, महागोविंद रानाडे के द्वारा हुई थी। उसके अलावा रघुनाथ राव भी इसमें फाउंडर मेंबर्स में से थे, रघुनाथ राव इसके फाउंडर मेंबर्स में से थे। ओके, उसके बाद अब इसका जो फर्स्ट सेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था? मद्रास में। फर्स्ट सेशन कहाँ हुआ था? मद्रास में, जिसे आज हम लोग चेन्नई के नाम से जानते हैं।
तो ये जो सेल था ना, ये जो पार्ट था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस, ये एक सोशल सेल था। सोशल सेल का मतलब समाज में सुधार लाने के लिए जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक अंग था वो था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। अब इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक प्लेज मूवमेंट चलाया था। प्लेज मूवमेंट का मतलब होता है कि शपथ दिलवाना लोगों को कि वो प्लेज मूवमेंट था किस चीज के लिए, प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज, बच्चों की शादी को लेकर माँ बाप से शपथ लिया जाता था कि आप बच्चों की शादी नहीं करेंगे, आप बच्चों की शादी जिंदगी में नहीं करेंगे। इससे संबंधित प्लेज करवाने का काम किसने किया था, इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किया था। उसके अलावा ये पॉलीगैमी पे काम करते थे। पॉलीगैमी पता होगा आप लोगों को। पॉलीगैमी का मतलब होता है कि एक मेल पर्सन दो या तीन फीमेल पर्सन से शादी जब करता है तो उसे हम पॉलीगैमी कहते हैं। और इसी के जब उल्टा हो जाता है, जब एक फीमेल दो तीन मेल के साथ शादी करती है तो उसे पॉलीएंड्रस कहते हैं। आपको अजीब लग रहा होगा सुनने में, बट हाँ ये चीज़ें एक समय बहुत प्रचलित थी हमारे देश में। आज भी कुछ आदिवासी समाज है जहां पॉलीएंड्रस फेमस है, पॉलीएंड्रस पॉपुलर है। उसके अलावा इंटरकास्ट मैरिज की बात इन्होंने की थी। इंटरकास्ट मैरिज की बात हमने पढ़ा कि एक और सोसाइटी ने की थी जिसका नाम क्या था, आप लोग बताएं अगर तो अच्छा रहेगा, याद रहेगा तो। इंटरकास्ट मैरिज की बात प्रार्थना समाज ने की थी। याद रखने की बात है कि कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कुछ लोगों ने शुरुआत की और उन्होंने कंटिन्यू करने के कारण ही आज हमारे समाज में इसको लेकर हमारे मन में जागरूकता की भावना है, जिसे हम लोग पुनर्जागरण भी कहते हैं, जिसे हम लोग पुनर्जागरण भी कहते हैं, रेनेसा कहते हैं। तो हम लोग में जो पुनर्जागरण आया इन्हीं लोगों के मदद, इन्हीं लोगों की बदौलत आया। इन लोगों ने अगर शुरुआत नहीं की होती तो हमारे समाज में ये जो पुनर्जागरण हुआ चीज़ों को लेकर वो शायद बहुत कम होता। ओके, चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। तो अगला टॉपिक है, चेहरा देखकर पहचान गए होंगे, स्वामी विवेकानंद जी हैं। यूथ के लिए बहुत आइकॉनिक आइकॉनिक व्यक्ति में से एक हैं। तो इन्होंने रामकृष्ण मिशन की शुरुआत 1897 बेलूर में की थी। रामकृष्ण मिशन की शुरुआत 1897 बेलूर में की थी। तो इसको इनिशियली शुरुआत करने का कारण था कि लोगों की मदद करना। लोगों की मदद करने का मतलब सिर्फ आदमी की मदद नहीं, आदमी जानवर सबकी मदद करना था। विवेकानंद का कहना था कि service to all creature, Vivekananda का कहना था service to all creature, service to all creature मतलब हर जो जीव है वो इंपॉर्टेंट है, हर जीव जो क्या है वो इंपॉर्टेंट। आज हम लोग क्लाइमेट चेंज की जब बात करते हैं, जंगल के कटने की बात करते हैं, तो हम लोग बात करते हैं कि हर जीव जंतु हमारे लिए जरूरी है। तो इसकी शुरुआत जो थी वो किसने की थी? आ, स्वामी दयानंद सरस्वती, सॉरी स्वामी विवेकानंद जी ने की थी। और इसी के लिए उन्होंने रामकृष्ण मिशन संस्था की शुरुआत की थी। तो उन्होंने बहुत सारे ग्रुप्स बनाए थे जो कि लोगों की मदद करने का काम करते थे। और इन्होंने अनटचेबिलिटी के खिलाफ काम किया, उन्होंने एजुकेशन ऑफ वुमेन्स के खिलाफ भी काम किया और इनके स्कूल्स भी आज चलते हैं रामकृष्ण मिशन के द्वारा, जहां की बहुत सारे बच्चे पढ़ाई करते हैं।
और इसके बाद आता है servant of Indian society. Servant of Indian society की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा की गई थी। और सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी का मेन उद्देश्य क्या था? आ, लोगों की मदद करना, लोगों की मदद करना। सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी का मतलब ही होता है कि वैसे लोग जो समाज में मदद करने के लिए, वैसे लोग जो समाज में सुधार करने के लिए, मदद करने के लिए, that is why it's name servant of Indian society. इसकी शुरुआत 1905 बॉम्बे में की गई थी और किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले जी ने किया था। ऑब्वियसली जब सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी है तो ग्रुप्स बनाए जाएंगे, लोगों की मदद की जाएगी ताकि लोग जो प्रेजेंट सिचुएशन है उससे अपने आप को ऊपर उठा सके। और आज का आखिरी टॉपिक है हरिजन सेवक संघ। इसकी शुरुआत महात्मा गांधी जी ने की थी। अब इसकी शुरुआत महात्मा गांधी ने क्यों की थी, इसके पीछे मैं थोड़ी सी बात आप लोगों को बताऊं कि येरवडा जेल में महात्मा गांधी जी ने अनशन किया था। मतलब अनशन मतलब वो तो करते थे आमरण अनशन, बिना खाने पीने पर वो बैठ जाते थे हड़ताल पे। तो ये खिलाफ किस चीज़ के था? ये था इलेक्टोरल पॉलिटिक्स जो उस समय हो रही थी अंग्रेजों के द्वारा, उसके खिलाफ था। तो फाइनली येरवडा जेल के बाद हुआ पूना पैक्ट बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में। उसी के बाद हरिजन सेवक संघ की शुरुआत की। अब हरिजन सेवक संघ का मतलब हरिजन की सेवा, जो भी अनटचेबल्स थे उनको गांधी जी ने हरिजन का नाम दिया था। हरि मतलब भगवान के लोग, ताकि उनका वैल्यू समाज में बढ़े। इसकी शुरुआत 1932 में की हुई थी, पूना में हुई थी और महात्मा गांधी जी के द्वारा हुई थी। उसके अलावा महात्मा गांधी जी ने एक वीकली भी प्रकाशित किया था। उस वीकली जो प्रकाशित किया था उसका नाम क्या था? उसका नाम भी हरिजन था। ये आप याद रखेंगे। ओके, तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।